नमस्कार जी हाकिसान सात्यों हम बात करेंगे जीरे के बाओ के बारे में आगामी दिनों के दोराण जीरे के बाओ कैसे रह सकते हैं क्योंकि सेर बजार में पिछले कापी दिनों से उच्छाल आ रहा था और पिछले कापी दिनों के बाओ जीरे के बाओ में गिरावर दिखने के आसा आ रहे है अभी जीरे के पार एवरेज के इंसाब से 38 no में साटाँधा तक चल रहा है क्हले सण्वार को मेरिता मंडी में जीरे के बाहँ 32,350 को पारच चले गये थे लेकिन अब धोड़ी получится बाहँ में गिरावट देखने को मिली है आगामे दिनों में जिरे के बाव ज्यादा गिरवट नजर नहीं आ रही है क्योंकि आपको बताएंगे जिरे में तेजी कब आ सकती है किसाद जिरे को रोके या बेचे इसके बारे में ताजी जान करी देने वारे है वर्तमान में जिरे में सोट केविंग चल रही है क्योंकि 5-6 तिनों में जिरे के बाजार में 10 फिशिती गिरवट आ चुकी है अब जिरे के बाजार में नज़र डाले तो जिरे के केम तो 25,000 इस से निचे सपोर्ट मिल रहा है जिरे की बात करें तो अब जिरे के कीमद 60,000 पर देखने को मिल रही है और 26 जुन को जिरे के भाव में भारे उचाल आया था NCDX पर 69,300 पिछे तरके उपर चला गया लेकिन अब सेर बजार में सन्युआर को 25,300 के नेचे आ गया था लेकिन वेसे सग्यों की माने तो जिरे के बाजार ज़्यादा गिरावट नहीं आएगी आगामे दिनों के दोराज सेर बजार में कापी पिछले दिनों से उचाल नजर आ रहा था पिछले कापी दिनों के बाद अब गिरावट भी देखने को मिल रही थी जिसकी बड़े वज़े है यानि टेंडर कम्यूटी बाज़ार में जिरे को सेहल कर रहा था आगामे दिनों में जिरे के बाव यतावत इस्तर रहने की संभाव ना है अभी जिरे के बाव एवरेज के इसाथ में देका जाए तो 38 लेकर 60,000 तक चल रहा है जो पिछले सनिवार मेर तमंडी में जिरे के अधिकतम भाव 62,350 को पार कर चाया और लेकिन अब थोड़ी देर जिरे के बाव में गिरावत देखने को मिली थी आगामे दिनों में जिरे के बाव में जिदा गिरावत नजर नहीं आ रही है क्योंकि आगामे दिनों के बाव यतावत इस्तर रहने की संभाव ना है बड़ी जानकारी के लिए किसान साथियों चैनल को सब्सक्राइब आज ही कर ले वे रोजन आपको मन दिबाओ ताजा जानकारी मिलेगी जीने के बारे में हर लेटर्टर सब्सक्राइब आज ही जरूर रोजे कर ले वे धन्यवाद